नशा मुक्ति केंद्र के अंदर रहने पर उनके पास कोई सोर्सेज नहीं है, ना उनके पास पैसा है, ना उनसे कोई मिलने वाला है, तो उनको पता है कि बाहर से भी कोई लेकर के नहीं आएगा। तो यहाँ पर इनका जो है ना बंद हो जाता है। लेकिन जैसे ही बाहर जाते हैं उनके हाथ में पैसा भी आ जाता है, अपनी गाड़ी भी आ जाती है, सब कुछ आ जाता है, कंफर्ट जोन में आ जाते हैं, खुली हवा में सांस लेने लगते हैं, इसलिए बाहर निकलते के साथ वो तुरंत पीने लगते हैं। अगर हम पेशेंट को ठीक कर रहे हैं तो अगर हम उनके परिवार से उनको बिल्कुल कट ऑफ कर देंगे तो उनके अंदर डिप्रेशन के सिम्टम्स आ जाएंगे, वो बहुत ज्यादा एंग्जाइटी में आ जाएगा, तो हम उसको ठीक करने से ज्यादा उसको बेकार कर देंगे, उसका केस हम खराब कर देंगे। तो अगर वो अपने परिवार में घुलता मिलता रहेगा, फोन से भी बात करता रहेगा, एक अच्छे सुखद वातावरण में रहेगा, तो वो अपने आप को ऐसा महसूस नहीं करेगा कि उसको सजा दिया गया है, तो इस तरह से वो ठीक हो सकता है। और मन माने तरीके से कभी भी किसी पेशेंट को नहीं रखा जा सकता है। एक उसकी गाइडलाइन होती है कि इतने महीने का साइकियाट्रिक कोर्स चलता है, तो इतने महीने के कोर्स के बाद और समय समय पे जब पेशेंट आते रहते हैं, उनके गार्जियन जब आते रहते हैं, तो गार्जियन को ये अपडेट आ जाती है कि इतना इम्प्रूवमेंट हो चुका है, इतने की और हमें जरूरत है।
Anand fashion, a complete ladies shop, जहां आपको मिलेगा सूट, कुर्ती, लहंगे, डिजाइनर और फैंसी साड़ियों की बेहतरीन कलेक्शन, वो भी बिल्कुल आपकी रेंज में। तो देर किस बात की, एक बार जरूर विजिट करें आनंद फैशन शॉप। हमारा पता है गीता प्रेस रोड, निकट माया टॉकीज। नंबर है सात शून्य पाँच चार दो दो पाँच छः तीन सात।
नशा छुड़ाने के नाम पे एक बड़ा खेल चल रहा है। आपको बता दें कि जगह जगह बोर्ड लगा के नशा मुक्ति केंद्र के नाम पे पेशेंट को लाया जाता है, अंदर यातनाएं दी जाती हैं। पेशेंट जब बाहर निकलता है तो तमाम तरह की आप बीती बताता है और उसके बाद फिर वो उसी लाइन में चला जाता है जहां से उसको लाया जाता है। अब सवाल यह है कि अंदर किस प्रकार का इलाज होता है जो पेशेंट बाहर आके खुद बताता है अपनी जुबानी कि वहां पे हम लोगों के साथ ज्यादती की जाती है। इन्हीं सब मुद्दों पे बात करने के लिए क्लीनिकल साइकोलॉजिस्ट आकृति पांडे हमारे साथ, हम इनसे जानेंगे कि नशा छुड़ाने के नाम पे क्या गाइडलाइन होती है, किस प्रकार से उसका इलाज किया जाता है और क्या-क्या मानक होते हैं उनके।
नमस्कार, मैं हूं आकृति पांडे। नशा मुक्ति के लिए सबसे पहले तो कुछ गाइडलाइंस ये हैं कि आपके पास रिहैबिलिटेशन की लाइसेंस होनी चाहिए। रिहैबिलिटेशन वो होती है जब पुनर्वास का लाइसेंस कहते हैं इसको, कि आपको पुनर्वास मतलब नशा छोड़ने के बाद अपनी पुरानी जिंदगी में आप कैसे जाएंगे, अच्छी जिंदगी में जाएंगे, इसका लाइसेंस होना चाहिए। फिर आपके पास नारकोटिक्स ड्रग्स का लाइसेंस होना चाहिए। आपके पास चार साइकोलॉजिस्ट का पैनल होना चाहिए, साइकियाट्रिस्ट होने चाहिए, आपके पास चार नर्सेज होने चाहिए, वार्ड बॉयज होने चाहिए, आपके पास सिक्योरिटी गार्ड्स होने चाहिए, आपका जो बिल्डिंग होना चाहिए उसमें खुले वातावरण में पेशेंट को घूमने टहलने, उनके तमाम तरीके के जो पुनर्वास में लगाए जाने वाले जो टेक्निक्स है जैसे योगा, उनका मेडिटेशन और तमाम तरीके के जो ट्रीटमेंट है, इलेक्ट्रिक कन्वर्जन थेरेपी भी कई बार लगाई जाती है। तो इन सब चीज़ों के लिए आपका बिल्डिंग फुलफिल होना चाहिए। ये मानक होते हैं एक नशा मुक्ति केंद्र को चलाने के लिए और इन्हीं सब आधार पर उनको स्टेट गवर्नमेंट राज्य सरकार उनको लाइसेंस देती है, तब जाकर के एक वैलिड नशा मुक्ति केंद्र स्टार्ट होता है और तब उसके अंदर पेशेंट रिकवर होते हैं और तब इस तरह से काम होता है।
तो क्या ऐसी भी कोई चीजें होती हैं कि पेशेंट को अंदर आप एक कमरे में रख सकते हैं, पेशेंट को बाहरी वातावरण में नहीं ला सकते हैं, चाहे अंदर जो भी पेशेंट रहते हैं उनमें घुलना मिलना, बातचीत करने के ये सब इजाजत होती है कि नहीं?
बिल्कुल होती है। हम पेशेंट को पुनर्वास के तरफ लेकर के जा रहे हैं, हम उनके जीवन को सुरक्षित कर रहे हैं, उनको अच्छा महसूस करा रहे हैं। अगर हम उनको सज़ा देंगे, ये एक तरीके की सज़ा होती है, सज़ा देंगे तो उनके अंदर रिबेलियन टेंडेंसी, बदला लेने की भावना पैदा होगी। तो जो चीज़ से हम उनको छुड़ाने के लिए लेके आ रहे हैं वो उनके ऊपर कहीं ज़्यादा तेजी से अभाव अपना प्रभाव प्रकट करेगा और पेशेंट जितना पहले जितना ड्रग्स लेता था या दारू पीता था, जिस भी तरह का वो मादक द्रव्य लेता था, उससे कहीं ज़्यादा मात्रा में वो फिर से लेने लगेगा। तो ऐसी चीज़ों के लिए उनको खुले माहौल में रखना ज़्यादा अच्छा होता है। अगर हम खुले माहौल में रखेंगे तभी जाके पेशेंट हील करेगा और अपनी जो उनकी लाइफ में क्या डिस्टर्बेंस आ रही है, ये सब लेने से उनका परिवार, समाज, उनका खुद का जो एक जो पर्सनालिटी उनका जो खराब हो रहा है, उसको ठीक करने के लिए वो समझ ही नहीं पाएगा अगर हम उसको बंद करके रखेंगे। अगर हम खुले माहौल में रखेंगे तभी जा करके वो समझेगा कि इसके क्या ड्रॉबैक्स हैं, क्यों हमको इस तरीके से रखा गया है, तो ये सब चीजें तब जा करके वर्क करती हैं।
अच्छा, ये बताइए कि जो दवाएं वहां पे उपयोग की जाती हैं, जो दवाएं दी जाती हैं, किस प्रकार की दवाई होती है और किन हालातों में दी जाती हैं, किस प्रकार के चिकित्सक चाहे जो भी कह सकते हैं वो दवा उस मरीज को प्रोवाइड करा सकते हैं?
पहले तो कि दवाएं हर मादक पेशेंट के ऊपर नहीं लगाई जाती हैं, काउंसलिंग से भी उनका इलाज होता है। कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे पेशेंट को बहुत हाई लेवल के डोज लेने की हैबिट होती है, वहां पे नारकोटिक ड्रग्स का इस्तेमाल किया जाता है और ये नारकोटिक ड्रग्स का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ एमबीबीएस, एमडी साइकियाट्री ही देते हैं, कोई भी अन्य व्यक्ति नहीं दे सकता है। इवन कोई साइकोलॉजिस्ट भी इसको दवा नहीं दे सकता है। इसका मानक जो है सिर्फ एक साइकियाट्रिस्ट तय करेगा, इसीलिए इसकी जो गाइडलाइन होती है उसमें एक साइकियाट्रिस्ट का होने का बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। इवन जो इलेक्ट्रिक कन्वर्जन थेरेपी जो होती है, जैसे कई बार पेशेंट बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव हो जाते हैं, दवा छूटने जब उनका जब नशा जब विड्रॉ का जब विड्रॉ सिम्टम आता है तो उस वक्त वो बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो जाते हैं, कई बार दांत काटने लगते हैं, नोचने लगते हैं, आक्रामक हो जाते हैं, तरह तरह के ऐसी एक्टिविटी को करने लगते हैं जिसका कोई मतलब नॉर्मल समाज में उसका कोई इस्तेमाल नहीं हो सकता है। तो इन सब चीज़ों में उसको ईसीटी दी जाती है, वो भी एक साइकियाट्रिस्ट ही देता है, उसको कोई साइकोलॉजिस्ट भी नहीं दे सकता है। तो सिर्फ साइकियाट्रिस्ट के पास एक नारकोटिक्स ड्रग्स देने का लाइसेंस होता है और वही दे सकता है, उसका मात्रा तय कर सकता है और साइको और वो भी एनसीटी भी वही दे सकता है कि उसको किस तरह से उसका कितना कन्वर्जन थेरेपी की जरूरत है, पाँच सेकेंड की, दो सेकेंड की, आठ सेकेंड की, कितने की जरूरत है, ये सिर्फ एक साइकियाट्रिस्ट ही तय कर सकता है।
अच्छा, आ, आप पेशेंट को अगर नशा मुक्ति केंद्र पे लाया जा सकता है, चाहे पेशेंट को एडमिट किया जाता है, उसके परिवार की रजामंदी जरूरी है। परिवार के लोग मिलने आते हैं तो मिल, ऐसा तो कहीं लिखा नहीं है कि किसी से मुलाकात नहीं कराएंगे, किसी को भगा देंगे, चाहे हम जब तक चाहेंगे तब तक मनमानी ढंग से रखेंगे। ये कोई गाइडलाइन होती है क्या?
नहीं, ऐसा कोई भी गाइडलाइन नहीं होता है। और अगर हम पेशेंट को ठीक कर रहे हैं तो अगर हम उनके परिवार से उनको बिल्कुल कट ऑफ कर देंगे तो उनके अंदर डिप्रेशन के सिम्टम्स आ जाएंगे, वो बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी में आ जाएगा। तो हम उसको ठीक करने से ज़्यादा उसको बेकार कर देंगे, उसका केस हम खराब कर देंगे। तो अगर वो अपने परिवार में घुलता मिलता रहेगा, फ़ोन से भी बात करता रहेगा, एक अच्छे सुखद वातावरण में रहेगा, तो वो अपने आप को ऐसा महसूस नहीं करेगा कि उसको सजा दिया गया है, तो इस तरह से वो ठीक हो सकता है। और मन माने तरीके से कभी भी किसी पेशेंट को नहीं रखा जा सकता है। एक उसकी गाइडलाइन होती है कि इतने महीने का साइकियाट्रिक कोर्स चलता है, तो इतने महीने के कोर्स के बाद और समय-समय पे जब पेशेंट आते रहते हैं, उनके गार्जियन जब आते रहते हैं, तो गार्जियन को ये अपडेट आ जाती है कि इतना इम्प्रूवमेंट हो चुका है, इतने की और हमें ज़रूरत है। तो हर एक चीज़ में ट्रांसपेरेंसी रहती है। हम अपने हिसाब से अपने मन माने तरीके से कभी भी कोई इलाज नहीं कर सकते हैं।
ऐसा तो नहीं है कि परिवार के लोग कहें कि नहीं ये नशा छोड़ नहीं रहे हैं, इनको हमेशा के लिए उसमें रख दीजिए। तो नशा मुक्ति केंद्र तो हमेशा से को के लिए रखने के लिए तो उसमें है नहीं कि सालों साल, दो साल, चार साल, पाँच साल हम इसी में पड़े रहेंगे, पैसा देते रहेंगे। भाई आप तो उसको सुधारने के लिए, उसका भरण पोषण करने के लिए तो वहाँ नशा मुक्ति केंद्र होता नहीं है।
नहीं, ऐसा कभी भी नहीं। किसी भी पुनर्वास केंद्र में जहाँ नशा मुक्ति हो या किसी भी अदर बीमारी के लिए भी किसी भी पुनर्वास केंद्र में ऐसा प्रावधान कहीं भी राज्य सरकार, राष्ट्र सरकार कहीं से भी ये कोई प्रावधान है ही नहीं और ना हम लोगों को कुछ पढ़ाया गया है कि आजीवन भरण पोषण का इसमें कोई भी प्रावधान नहीं है और कभी भी नहीं रखा जा सकता है। और उसका एक समय होता है, तो जब अगर हम दवा से अगर इलाज कर रहे हैं या हम साइकोलॉजिस्ट हैं, हम लोग जब इसका बिहेवियरल जब उसका हम उसका व्यवहारगत जब उसके ऊपर तरीके लगा कर जब उनके व्यवहार को सही करते हैं तो उसका भी एक कोर्स ऑफ टाइम होता है। दवा से कुछ चीज़ें जल्दी ठीक होती हैं, लेकिन जब अगर हम उसका थेरेपी लगाते हैं तो उसके ऊपर कुछ थेरेपीज ऐसी होती है जो हम साइकोलॉजिस्ट लगाते हैं, थोड़ा लंबा समय लगता है, लेकिन आजीवन भरण पोषण, आजीवन ट्रीटमेंट चलता रहा, ऐसा कहीं होता ही नहीं है।
आकृति जी, एक नशा मुक्ति केंद्र खोलने के लिए क्या क्या गाइडलाइन होती है? अगर आप स्वयं नशा मुक्ति केंद्र संचालित करना चाहती हैं, किन किन मानकों से आपको गुजरना पड़ेगा?
अगर मुझे खुद अगर अ, करना होगा तो मुझे पहले तो मेरे पास रिहैबिलिटेशन का लाइसेंस होना चाहिए, पुनर्वास का लाइसेंस होना चाहिए, मेरा स्टेट गवर्नमेंट में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, मेरे पास एक साइकियाट्रिस्ट होने चाहिए, रिहैबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया से लाइसेंस प्राप्त एक साइकोलॉजिस्ट जरूर होने चाहिए, हमारी चार से पांच साइकोलॉजिस्ट की टीम होनी चाहिए, हमारे पास आठ से छः नर्सेज होने चाहिए, वार्ड बॉयज होने चाहिए, सिक्योरिटी गार्ड्स होनी चाहिए, हमारे पास बिल्डिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए कि अगर हम दस बेड का अगर हम इंफ्रा अपना अगर पेशेंट अगर हम ले रहे हैं, अगर हम दस पेशेंट के लिए हमारे पास बेड होना चाहिए, उतना एटमॉस्फेयर होना चाहिए, हॉल होना चाहिए, उतनी जो है ट्रीटमेंट लगाने के लिए या मेडिटेशन के लिए उतना फ्री स्पेस होना चाहिए, पेशेंट को घूमने टहलने के लिए, उनके खान पान का खास ध्यान होना चाहिए। इन सब सारे मानक को ध्यान में रखने के बाद ही मैं कोई एक नशा मुक्ति केंद्र खोल सकती हूँ।
आकृति जी, एक सवाल और है कि जो लोग बाहर निकल के आ रहे हैं, कहीं न कहीं ये कहा जा रहा है कि नशा मुक्ति केंद्र में गए हैं नशा छुड़ाने के लिए, लेकिन निकलते ही फिर वो नशे के आदी हो जा रहे हैं। तो कहीं न कहीं ये देखा जाए कि या तो उनका इलाज अच्छे ढंग से नहीं हुआ है, या तो कहीं न कहीं अंदर जो है परिवार वालों को आखिर अंदर पेशेंट है, जाहिर सी बात है दो महीने, चार महीने, छह महीने जब नहीं मिलेगा तो नहीं पिएगा। तो इस सब चीजों के लिए क्या किया जाए?
देखिए, बेशक आपका जो पहला जो आपने बोला कि या तो अंदर इलाज सही नहीं चल रहा है, बेशक इलाज अगर सही नहीं चलेगा, अगर पेशेंट को एक कमरे के अंदर बंद कर दिया जाएगा तो वो अपने आप को सोचेगा कि मुझे सजा दे दी गई है, तो बाहर निकल करके वो कुछ दिन के बाद उसका जो है ना सप्रेशन हो जाता है। अगर हम किसी चीज को रोज दिन ना दें तो 21 दिन के बाद एक व्यवहार बदल जाता है। तो 21 दिन के बाद उसके अंदर एक आ जाता है सप्रेशन कि मुझे जब तक मैं यहाँ पर हूँ, जब तक मेरे गार्जियन ने यहाँ का पेमेंट किया है तब तक तो मुझे नहीं मिलेगा, तो मुझे अपने आप को सप्रेस कर लेना। वो सप्रेस कर लेगा, उसके विड्रॉल सिम्टम आएंगे, धीरे धीरे वो उससे डील कर लेगा, बाहर निकल लेगा, क्योंकि उसको दवा भी दी जा रही है। अब किस मानक के थ्रू दी जा रही है तो नहीं पता, लेकिन उसको दवाएं दी जा रही है, तो कुछ समय के लिए उसके विड्रॉल सिम्टम्स जो है उसको बहुत ज्यादा हैम्पर नहीं करेंगे। लेकिन जैसे ही वो बाहर निकलेगा, क्योंकि उसका तो इम्पल्स के ऊपर वर्क हुआ नहीं है, ठीक है, तो इम्पल्स के ऊपर जब वर्क नहीं हुआ है, इम्पल्स की ट्रीटमेंट नहीं हुई, तो वो इम्पल्स तो कितने दिनों तक सप्रेस हो सकता है। अगर सपोज that अगर कोई बच्चा, अगर आज के डेट में मैं बात अगर करूं तो आधुनिक युग में लोग पिज्जा बहुत ज्यादा खा रहे हैं, फास्ट फूड खा रहे हैं, तो ये भी एक तरीके का नशा है। इसका इम्पल्स के ऊपर वर्क नहीं होता है। लोगों का, बच्चों का वजन बढ़ रहा है, थायराइड हो रही है, तमाम तरीके की और प्रॉब्लम आ रही है, तो ये सब क्यों होती है? क्योंकि इम्पल्स के ऊपर बच्चे वर्क नहीं करते, क्योंकि ये कोई मादक द्रव्य नहीं है तो इसके ऊपर लोग ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं। लेकिन जब हम नशा मुक्ति की बात करते हैं तो हमें सबसे पहले इसका जो इम्पल्स आ रहा है, इसके जो कॉजिंग फैक्टर्स हैं, क्यों पीना शुरू हुआ, कैसे पीना, या तो आपको बहुत अच्छा लगा या आपने पीयर प्रेशर में किया, या उसका सेंसेशन। कई बार पेशेंट ये भी बोलते हैं ना कि मुझे पीने के बाद ना मुझे उसका सेंसेशन जो मेरे टंग पे आता है, मेरी जीभ पर आता है, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो इन सब तमाम तरीके के सवाल के ऊपर हमें पहले तो वर्कआउट करना होता है और तब उसके ऊपर वर्क करना होता है। अब अगर पेशेंट को उसका सेंसेशन ही बहुत अच्छा लग रहा है तो हम कैसे उसको एक बंद कमरे के अंदर ट्रीट कर सकते हैं? तो सेंसेशन का रिप्लेसमेंट होना चाहिए, उसका जो ट्रिगर पॉइंट है वो कब किस पॉइंट पर उसको ट्रिगर कर रहा है, कब उसको ज्यादा पीने का मन कर रहा है, तो इन सब चीजों के ऊपर वर्क होना चाहिए। अगर वर्क नहीं होगा तो वही ऐसे पेशेंट कुछ टाइम के लिए खुद का सप्रेस कर देते हैं अपने इम्पल्सेस को और बाहर जाते ही वो तुरंत, क्योंकि वो कंफर्ट जोन में आ गए, तुरंत पीने लगेंगे। अच्छा, नशा मुक्ति केंद्र के अंदर रहने पर उनके पास कोई सोर्सेज नहीं है, ना उनके पास पैसा है, ना उनसे कोई मिलने वाला है, तो उनको पता है कि बाहर से भी कोई लेकर के नहीं आएगा, तो यहाँ पर इनका जो है ना बंद हो जाता है। लेकिन जैसे ही बाहर जाते हैं उनके हाथ में पैसा भी आ जाता है, अपनी गाड़ी भी आ जाती है, सब कुछ आ जाता है, कंफर्ट जोन में आ जाते हैं, खुली हवा में सांस लेने लगते हैं, इसलिए बाहर निकलते के साथ वो तुरंत पीने लगते हैं।
परिवार के बिना अनुमति के तो किसी को रखा नहीं जा सकता होगा, अगर खुद शराबी है और वो तो जाना नहीं चाहेगा, लेकिन बिना परिवार की इजाजत से किसी भी केंद्र पे उसको रखा नहीं जाएगा?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। या तो पेशेंट खुद अपना ये विलिंगनेस दिखाए कि मैं एक गलत लत में पड़ गया हूँ और मैं ये चीज़ें मेरे लिए गलत है, तो मेरा आप इलाज करिए, या तो वो खुद बोले या उसके परिवार का कोई सदस्य, अगर व्यक्ति शादीशुदा है तो उसकी बीवी या बच्चे वो लोग आकर के बोले या माँ-बाप आकर के बच्चे के बोले, कोई भी आकर के फैमिली का एक कंसेंट या खुद का कंसेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम किसी को भी कभी से कहीं से भी पकड़ के लाके इलाज नहीं कर सकते हैं।